नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से पेपर कटिंग एंड स्टिचिंग। तो देखिए, सबसे पहले जैसे आपको 35 साइज का ब्लाउज बनाना है तो आपको पहले पेपर पे निशान लगाना है, फिर आपका चाहे कैसा भी कपड़ा है डिजाइन का, पेपर को उसके ऊपर रखना है और फिर कटिंग करनी है। तो इसको फर्मा कटिंग भी बोलते हैं। जो ऑनलाइन कटिंग आपको मिल रही है वो पहले पेपर पे की जाती है, उसको आप रख के बना सकते हैं। तो देखिए, जब आप ऑनलाइन लेते हैं तो वो पैसों से मिल रही है, इसको आप घर पे भी बना सकते हैं बड़ी आसानी से। इसके लिए आपको एक पेपर लेना है। अब देखिए, सबसे पहले आपको अपनी लंबाई लेनी है। तो यहाँ पे हम ब्लाउज की लंबाई रख रहे हैं, वो चौदह इंच की रख रहे हैं। अब देखिए, डीप गला बनाएंगे हम, तो यहाँ पे पैंतीस इंच का ब्लाउज बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच लेंगे हम यहाँ पे शोल्डर। आरुमल लेंगे, वो लेंगे हम छः इंच के। तो छः इंच के आरुमल क्या है, आप अड़तीस चेस्ट में भी ले सकते हैं, चालीस चेस्ट में भी ले सकते हैं। और अब यहाँ पे आएगा हमारा निशान, जितना भी हमारा फिटिंग का निशान है वो आएगा। तो जैसे हमारा पैंतीस चेस्ट है तो पीछे का जो पल्लर है वो यहाँ पे साढ़े सत्रह इंच है। अब इसको हम ऐसे करेंगे इस तरीके से, देखिए तो यहाँ पे जो हमारा निशान आ रहा है तो देखिए यहाँ पे हमारा पौने नौ इंच आएगा। इसके बाद अब हमें यहाँ पे लेना है डेढ़ इंच सिलाई के लिए। अब यहाँ पे हमें देखिए गोलाई इस तरीके से देनी है। ये हमारा चौकुटा निशान है, आधा इंच की दूरी रखनी है हमें। अब गले की चौड़ाई हम ज़्यादा नहीं लेंगे, दो इंच की लेंगे, जो भी नए लोग हैं। अब गले की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैं यहाँ पे नौ इंच की लंबाई ले रही हूँ। अब देखिए, प्लेट का हमें यहाँ से शोल्डर से निशान लगाना है बीच में, इस तरीके से आप प्लेट का निशान लगा लें। प्लेट की लंबाई हमें ज़्यादा नहीं रखनी है, चार इंच की रखनी है। ये हो गया हमारा पीछे का पल्लर। अब देखिए, आगे का पल्लर हमें डेढ़ इंच या दो इंच ज़्यादा लेना है, क्योंकि सिलाई में ज़्यादा है, तीरा भी लगेगा इसमें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आगे का गला हम छः इंच का रखेंगे। अब देखिए, आगे और पीछे के दोनों पल्लर हमने बराबर लिए, अब पीछे का हटा देंगे। आधा इंच हमें यहाँ पे आरुमल का कटिंग करना है ध्यान से कि झोल ना आए। अब हमें तीरे का निशान लगाना है यहाँ पे तेरह इंच पे।
अब एक इंच हमें ऊपर की साइड लेना है जहाँ पे हमारा ये गला है। अब हम यहाँ पे टक्स का निशान लगाएंगे, का निशान लगाएंगे साढ़े नौ इंच पे। अब जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है पौने नौ इंच, उसको हम इस तरीके से आधा करेंगे और यहाँ पे रख लेंगे। ये हमारी प्लेट है। अब दो इंच की दूरी रखनी है हमें प्लेटों में। एक प्लेट हमारी यहाँ पे आएगी जहाँ पे हमने साढ़े नौ इंच पे निशान लगाया है। कैंची का कट लगा लेंगे, इससे क्या है कि हमें आसानी रहेगी कटिंग करने में। अब हमें बाजू की कटिंग करनी है। तो देखिए बाजू के लिए हमें कपड़ा चाहिए करीब नौ इंच चौड़ाई में। अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे तीन इंच का। अब इसको हमें गोलाई में कटिंग करना है। आधा इंच हम यहाँ पे कटिंग करेंगे। ये हमारी मोरी है। अब देखिए कपड़े को हमें डबल करके रखना है। अब ये कपड़ा है वो हमारा देखिए धारी वाला कपड़ा है, तो इसको हमें लंबाई में कटिंग करना है। उतना ही कपड़ा लेना है जितना हमारा पीछे का है। तो देखिए इसमें हमें तुरपाई के लिए कपड़ा लेना है, तो दो इंच हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे और इसको हम ऐसे रखेंगे। अब देखिए जहाँ पे हमने निशान लगाया प्लेट का वो भी लगा लेंगे। यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको अलग कर लेंगे। ये हो गया हमारा आगे का। ये तीरे का कपड़ा है तो ये लंबाई में ज़्यादा है, तो तीरे को हमें यहाँ पे ऐसे रखना है। देखिए इसी के बराबर है, देखिए कटिंग, क्योंकि इसमें से ही निकला है ना ऐसे, तो लंबाई ज़्यादा है तो बनी रहेगी। हम इसको बाद में काटेंगे, तुरपाई में ले लेंगे। ये तीरा हो जाएगा। डबल भी लगा सकते हैं इसको, डबल तीरा इस तरीके से। ये कपड़ा बचा हुआ है, इसमें से हमें बाजू निकालनी है।
ऐसे डबल करना है हमें कपड़े को। अब देखिए यहाँ पे इसको रखेंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे कपड़े की लंबाई कितनी है, पंद्रह इंच। तो हमें अपनी बाजू की लंबाई रखनी है दस इंच, या आप पंद्रह इंच की रखना चाहें तो पंद्रह इंच की भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से हम अपनी बाजू निकालेंगे। तो पंद्रह इंच की रखेंगे तो यहाँ पे हम अपनी मोरी को काटेंगे और ये कपड़ा जुड़ा हुआ है यहाँ से अलग कर लेंगे। तो देखिए हमारे यहाँ पे बाजू की भी कटिंग हो गई और ये हमारा आगे का तीरा है और ये आगे का पल्लर है और ये हमारा पीछे का पल्लर है। तो अगर हम चाहें तो इससे हम चालीस चेस्ट का भी कटिंग कर सकते हैं, बस हमें यहाँ पे गुंजाइश बढ़ानी है और इसको आप अच्छे से रखें, जब भी आप कटिंग करें तो इसको रख के कटिंग कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।